पहले तो डायलॉग चलता था, muche ho to nathulal jaisi, अब संशोधन करना पड़ेगा, मूछे हो तो बलराम जी जैसी, है ना।
अगर आप फिल्मों के शौकीन हैं तो आपने साल 1984 में आई बॉलीवुड की जबरदस्त हिट फिल्म शराबी तो जरूर देखी होगी। उस फिल्म में सदी के महानायक अमिताभ बच्चन का एक मशहूर डायलॉग है, मूछें हो तो नत्थूलाल जी जैसी, वरना ना हो। ये डायलॉग इतना हिट हुआ था कि उसके बाद देश के युवाओं में मूछें बढ़ाने का क्रेज देखा जाने लगा था। नमस्कार, आप देख रहे हैं Shreshth Bharat और आपके साथ मैं हूं मुक्ता सिंह। हमारे साथ ये जो तस्वीर लगी है ये नत्थूलाल की तो नहीं है, लेकिन मूछें जरूर नत्थूलाल से बड़ी हैं। इनसे मिलिए। ये हैं madhya pradesh के Gwalior के रहने वाले बलराम सिंह चंदेल और इनके साथ मंच पर खड़े हैं एमपी के सीएम डॉक्टर mohan yadav, जो कह रहे हैं muche ho तो बलराम जैसी, वरना ना हो।
डायलॉग चलता था, muche हो तो नत्थूलाल जैसी। पहले तो डायलॉग चलता था, muche ho to nathulal jaisi, अब संशोधन करना पड़ेगा, muche ho तो बलराम जी जैसी, है ना। जोरदार तालियां बजाओ।
दरअसल एमपी के Gwalior के रहने वाले बलराम की मूछें देखकर खुद cm mohan yadav उनकी तारीफ किए बिना खुद को रोक नहीं पाए। लोकसभा चुनाव सिर पर है, लिहाजा प्रचार के लिए Gwalior पहुंचे मुख्यमंत्री डॉक्टर mohan yadav ने कोलायत में जमकर प्रचार किया और लोगों से भाजपा के समर्थन में वोट करने की अपील की। इस दौरान उनकी नजर भीड़ में बैठे एक शख्स पर गई जिनकी मूछें बहुत बड़ी थीं और कानों के पीछे तक लपेटी हुई थीं।
पहले तो डायलॉग चलता था, muche हो तो नत्थूलाल जैसी, अब संशोधन करना पड़ेगा।
मुख्यमंत्री मोहन ने उन्हें मंच पर बुलाया और उनकी मूछों की जमकर तारीफ की। सीएम मोहन ने कहा, इन मूछों को देखकर ऐसा लग रहा है कि ये मूछें नहीं किसी माइक का तार हैं। उन्होंने पहले तो लोगों से इस शख्स का नाम पूछा और फिर कहा, मूछें हो तो बलराम जी जैसी, वरना ना हो। बलराम की मूछों के फैन हुए डॉक्टर mohan yadav ने न सिर्फ तारीफ की बल्कि उन्हें छूकर भी देखा। इसके साथ ही उन्होंने कहा कि अब तो डायलॉग में संशोधन करना पड़ेगा और कहना होगा कि मूछें हो तो बलराम जैसी।
पहले तो डायलॉग चलता था, muche ho to nathulal jaisi, अब संशोधन करना पड़ेगा, muche ho तो बलराम जी जैसी, है ना। जोरदार तालियां बजाओ।
आपको बता दें कि सीएम के मुंह से मंच पर अपनी मूछों की तारीफ करवाने वाले बलराम की मूछें लगभग 10 फीट की बताई जाती हैं।
पहले तो डायलॉग चलता था, muche ho तो नत्थूलाल जैसी, अब संशोधन करना पड़ेगा।
जब बलराम ने मंच पर ही अपनी पूरी मूछों को खोला तो इनकी लंबाई देखकर वहां मौजूद हर शख्स हैरान रह गया। लोगों ने जमकर उनकी मूछों की सराहना की और खूब तालियां बजाई। सीएम के सामने मंच पर खड़े होकर मूछों को ताव देने वाले बलराम के नाम पहले भी कई रिकॉर्ड हैं, जिनमें उन्हें लंबी मूछों के लिए सम्मानित किया जा चुका है। Gwalior के बलराम की माने तो वो कहते हैं कि मूछें नहीं, ये मेरी पहचान है। तो फिलहाल की इस खबर में बस इतना ही। बाकी खबरों के लिए देखते रहिए Shreshth Bharat.
Shreshth Bharat पर खबरों से जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं और देखते रहें Shreshth Bharat.